हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का यूनिट थर्ड पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कांस्ययुगीन सभ्यता द्वितीय के बारे में। इससे पहले के लेसन में हमने कांस्ययुगीन सभ्यता प्रथम को समझा था। इस लेसन को आगे बढ़ाने से पहले थोड़ा सा आपके माइंड में चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, जिसके बाद आप ईजिली इस लेसन को समझ पाओगे। देखो, कांस्ययुगीन सभ्यता कोई सभ्यता नहीं है जिस तरह आप हड़प्पा की सभ्यता पढ़ते हो, मेसोपोटामिया की सभ्यता पढ़ते हो, मिस्र की सभ्यता पढ़ते हो, ठीक है, इस तरह की कोई सभ्यता नहीं है। ये एक टाइम जोन है। टाइम जोन किस तरह से, अगर आप हिस्ट्री को देखते हो तो हिस्ट्री को कई पार्टों में बांटा गया है, जैसे पूरा पाषाण काल, मध्यकाल, उत्तर काल, ऐसा करके अलग अलग पार्टों में बटा हुआ है। उसी तरीके से एक ये पार्ट है जहाँ पे हम बात करते हैं कांस्ययुगीन सभ्यता के बारे में। कांस्ययुगीन सभ्यता होता क्या है, तो कि इस टाइम पीरियड के अंदर में जो पूरा टाइम पीरियड अगर आप नोट करोगे तो 3000 से लेकर 1000 ईसा पूर्व के दौरान का जो पूरा टाइम पीरियड रहा, जहाँ पे कांस्य सभ्यता हम जिसको मान के चलते हैं, इस टाइम पीरियड के अंदर में क्या हुआ, मनुष्य के द्वारा धातु का उपयोग करना सीखा गया। धातु का उपयोग वो कैसे कर सकता है, धातु के उपयोग करने से पहले, ठीक है, अगर आप देखोगे मनुष्य की लाइफ को, तो धातु के उपयोग करने से पहले मनुष्य क्या करता था, पत्थरों का उपयोग करता था औजार बनाने के लिए और अलग-अलग तरह के चीज़ों का निर्माण करने के लिए, जो उनके डेली लाइफ में, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में यूजफुल चीज़ें हों, उसके निर्माण के लिए वो पत्थरों का इस्तेमाल करता था। पर जब मनुष्य ने धातु का उपयोग सीखा, जो टाइम पीरियड अगर आप नोट करके चलना है, क्योंकि अगर आप टाइम पीरियड भूल रहे हो तो बाकी चीज़ों में आपको दिक्कत होने वाली है। टाइम पीरियड अपना क्या रहेगा, तो 3000 से लेकर 1000 ईसा पूर्व का बीच का टाइम पीरियड रहेगा कांस्ययुगीन सभ्यता का। इस टाइम पीरियड के अंदर में मनुष्य ने क्या सीखा, तांबे और टीन को मिलाकर, मिश्रित करके मिलाकर एक नया धातु बनाया जिसको हम कांस्य कहते हैं। उस धातु की विशेषता क्या थी कि ये जो धातु था ज़्यादा कठोर था। कठोर होने के कारण से क्या मजबूती इसके अंदर में आ जाती थी, ठीक है, ईजिली ये टूटता नहीं था। अब शिकार करने के लिए जा रहा है, पत्थर का औजार लेके जा रहा है, कितना ज़्यादा शिकार करेगा, ठीक है, वो ज़्यादा धारदार नहीं हो पाते थे, वो सस्टेनेबिलिटी उसके अंदर में उतनी ज़्यादा नहीं थी। पर इन धातुओं के अंदर में ज़्यादा मजबूती थी, ज़्यादा सस्टेनेबिलिटी थी और ये ईजिली उस ढाला जा सकता था अलग-अलग आकारों के अंदर में। जिसके बाद उनका जो शिकार करने का तरीका हुआ, बाकी चीज़ें रोज़मर्रा के जीवन में परिवर्तन की बात करो, ठीक है, आप कृषि की ओर अग्रसर की ओर देखोगे उनको कि किस तरह से औजार नए नए बनाए जाने लगा, तो उन सब में बहुत ज़्यादा उनको एक तरह से ना, मतलब बहुत बड़ा बदलाव यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। ब्रेक थ्रू के तौर पर हम इसको लेके चलते हैं, जहाँ पे मनुष्य के जीवन में परिवर्तन के तौर पर देखने के लिए मिलता है, ठीक है, समझ में आता है। तो मनुष्य ने क्या सीखा इस टाइम पीरियड के अंदर में कि किस तरीके से हम धातु का उपयोग करेंगे और उनके उपयोग से किस तरह से उनके जीवन में परिवर्तन आया। तो स्टार्टिंग में तो थोड़ा सा हम बेसिक क्लियर करने वाले हैं कांस्ययुगीन सभ्यता से रिलेटेड, और आगे चल के क्या इंपैक्ट है उसको भी हम आगे की स्लाइड्स के अंदर में देखेंगे। अगर आप देखोगे 3000 से लेकर 1000 ईसा पूर्व के दौरान में क्या हुआ, तो जितनी भी संस्कृतियां थी, चाहे आप बात करो मेसोपोटामिया की संस्कृति के बारे में, मिस्र की संस्कृति की संस्कृति के बारे में, हड़प्पा की बात करो, शांग सभ्यता की बात करो, इन संस्कृतियों ने क्या किया, कांस्य का इस्तेमाल किया, ठीक है, कि किस तरह से कांस्य का इस्तेमाल करके धातु बनाया जा सकता है। कांस्य क्या है, ता-, तांबे और टीन का मिश्रित धातु है, ठीक है।
तो इसका इस्तेमाल किया, इसका उत्पादन किया और साथ ही साथ व्यापार भी इस टाइम पीरियड में कर रही थी। व्यापार के प्रमाण क्या मिलते हैं कि जैसे मान लो एक ही तरह का जो धातु है, तांबे और टीन का मिश्रित, वो कई जगह पर मिल रहा है और कई जगह पर मिल रहा है, मतलब मान लो भारत के अंदर में मिल रहा है तो भारत के अंदर जो हड़प्पा सभ्यता है वहाँ पे आसपास में खदानें हैं, तो हमें समझ में आता है कि चलो इस आसपास के क्षेत्र के अंदर में तांबे और टीन की उपलब्धता है तो उसके कारण से यहाँ से बनाया गया। पर कई जगह पर मिली जहाँ पर उसकी उपलब्धता नहीं थी, ठीक है, वहाँ पर आसपास में किसी तरह का तांबे और टीन का कोई मिश्रित भंडार नहीं था, ठीक है, तो फिर वो कैसे कांस्य का उपयोग कर रही थी, कहाँ से कांस्य आया, तो इसके बेसिस पे हम मान के चलते हैं कि वो व्यापार भी उस टाइम पीरियड के अंदर में किया जा रहा था। उत्पादन तो समझ में आता है आपको, ठीक है, यहाँ पे आपको समझ में आना चाहिए। आगे हम बात करें तो कांस्य युग का उदय का जो दावा है, देखो अलग अलग बुक्स के अंदर में अलग अलग साइट्स के ऊपर में इसके टाइम पीरियड को लेकर मतभेद है, क्योंकि जितने भी इतिहासकार हैं जो भी, क्योंकि ये एग्जैक्ट आपको नहीं पता है, कोई बुक के अंदर में लिख कर नहीं गया है कि 2024 के अंदर में मोदी जी आएंगे, ऐसा लिख कर कोई नहीं गया है, ठीक है, इस तरीके से नहीं। तो इसके हम क्या करते हैं, अंदाज़ा लगाते हैं या फिर कार्बन डेटिंग के हिसाब से हम बता सकते हैं कि अच्छा ये वाला जो चीज़ है ना इस टाइम पीरियड के अंदर में रहेगी, और उसके हिसाब से हम यहाँ पे डेट निर्धारित करते हैं, तिथि तिथि निर्धारित करते हैं। और भी अलग अलग तरीके होते हैं जो एम एच आई थ्री के अंदर में आप पढ़ने के लिए मिलता है आपको कि किस तरह से हिस्ट्री का लेखन किया जाता है, किस तरह से डेट निर्धारित की जाती है, वो सारी चीज़ें आपको एम एच आई थ्री के अंदर में पढ़ने के लिए मिल जाता है। अब यहाँ पे हम बात करें तो कांस्य युग का उदय का जो दावा है 3000 ईसा पूर्व के दौरान में मिस्र के क्षेत्र में किया गया। सबसे पहले जो देखा गया ना कि कहाँ पर किस तरह से हुआ, मिस्र के क्षेत्र में कई सारे ऐसे औजार मिले जिससे ये प्रमाणित होता है कि तांबे और टीन के मिश्रित करके इस तरह के औजार बनाए गए, जिसको हम यहाँ पे नाम दिया गया कांस्य का नाम दिया गया कि कांस्य का उपयोग किया जा रहा था, ठीक है। और ये टाइम पीरियड नोट किया गया 3000 के आसपास में इस इन क्षेत्रों के अंदर में उपयोग किया जा रहा था इस तरह के धातुओं का। यह उत्तरी यूरोप और एशियाई बस्ती तक फैला हुआ था, ठीक है। ये ऐसा नहीं था कि मिस्र तक संकुचित था, फैला नहीं था, इसका फैलाव नहीं था। इसका धीरे धीरे जो फैलाव देखने गया ना कि किस तरह से धातु का उपयोग किया जा रहा था, तो पूरा एशियाई बस्ती जो थी वहाँ तक फैला हुआ था, ठीक है। उत्तरी यूरोप की बस्तियों तक भी इसका फैलाव आपको देखने के लिए मिलता है, जहाँ पर ये धातु का उपयोग किया जा रहा था। इसके बाद अगर आप देखोगे तो कांस्य युग के कुछ सबसे बड़े शहर अगर आप देखो किस तरह के शहर थे, तो वर्तमान में इराक में उरुक, उरुक करके जो जगह था वहाँ पे इसका इस्तेमाल किया जाता था। वर्तमान के ग्रीस में माइसेनियाई जो जगह था, माइसीने करके, वहाँ पे इस्तेमाल किया जाता था इसका, ठीक है। तो इन सब जगहों पे भी इसका उपयोग किया जाता था। कांस्य युग के कुछ प्रमुख साम्राज्य अगर आप देखोगे तो मेसोपोटामिया के सुमेर हो गए, बेबीलोनिया हो गई, प्राचीन ग्रीस के अंदर में एथेस हो गया, एथेस और सपाटा के बारे में आपने पढ़ा होगा, तो एथेस के अंदर में भी इसका उपयोग किया जाता था। कांस्य युग के 1200 ईसा पूर्व के आसपास में इसका समापन आप देखने के लिए मिल जाता है कि बारह सौ ईसा के आसपास में ना ये इसका धीरे धीरे एंड की ओर बढ़ता है और नए तरह की जो जीवन में परिवर्तन है उसका इंपैक्ट आपको देखने के लिए मिल जाता है उसके बाद में, ठीक है। तो यहाँ पे टाइमिंग को लेकर थोड़ा इशू है, अपने बुक को फॉलोअप कीजिएगा कि आपकी बुक में क्या दे रखा है, या फिर आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हो अलग अलग साइड से कि क्या किस तरीके से चीज़ें दे रखी है डेट्स के रिगार्डिंग में। इस दौरान में लोगों ने और भी मजबूत धातुएं लोहा बनाना स्टार्ट कर दिया। अब ऐसा नहीं था कि लोग जो थे सीमित थे कि भैया अब तो हमें कांस्य का उपयोग समझ में आ गया, तांबे और टीन को मिलाकर बनाना है तो आगे नहीं बढ़ना। उन्होंने लोहे का उपयोग किया, अलग अलग तरह से चीज़ों का इस्तेमाल करना सीखा, ठीक है। लोहे जो इससे ज़्यादा मजबूत होता था उसका यहाँ पे बनाना शुरू कर दिया, औजार यहाँ पे लोहे का औजार बनाया जाने लगा। अगर प्रमुख कांस्ययुगीन सभ्यताओं की बात करूँ कि कौन कौन सी प्रमुख कांस्ययुगीन सभ्यता रही, तो फरात, दजला और फरात की जो सभ्यता थी जिसको हम मेसोपोटामिया सभ्यता के नाम से जानते हैं, इस ये एक इंपॉर्टेंट रहा। मिस्र की सभ्यता इंपॉर्टेंट रही, हड़प्पा की सभ्यता इंपॉर्टेंट है, और पीली नदी शांग सभ्यता जो चीन की शांग सभ्यता, ये भी एक इंपॉर्टेंट सभ्यता के तौर पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, जहां पर कांस्य का उपयोग प्रॉपर तरीके से किया गया, ठीक है, समझ में आता है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की ओर बढ़ते हैं और डिटेल में समझते हैं। ये जो लेसन मैं करवा रहा हूँ लेसन नंबर थर्ड, तो ये कुछ चैप्टर मैंने छोड़ रखे थे मैंने स्टार्टिंग के, जिसके कारण से यहाँ पे मैं लेसन नंबर थर्ड करा रहा हूँ। इसके आगे के लेसन ऑलरेडी करवाए गए हैं, तो अगर अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा है तो मैं रिक्वेस्ट ये करूँगा कि प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप easily M H I zero M H I एक सौ एक के प्लेलिस्ट में जाकर सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। ऑलमोस्ट बारह तेरह चैप्टर करवाया जा चुका है। और आप सभी स्टूडेंट से आ, मैं उम्मीद ये करता हूँ कि नीचे गए नंबरों पे आप हमें हेल्प के लिए आ, कुछ जो भी आपका बन सके सहयोग वो कर सकते हैं, ठीक है। इससे ये बेनिफिट होगा कि हम कैपेबल हो पाएंगे कि और हम अच्छे से वीडियोस बना सकें और आपके लिए वीडियो टाइम टू टाइम लेकर आ सकें, ठीक है। आगे हम बात करें तो मेसोपोटामिया शहर जो किस तरह से शहरों के अंदर में शहरीकरण हुआ। अब देखो जैसे जैसे लोग विकास करते हैं ना, जैसे जैसे लोगों के पास में नई नई तकनीक आती है, नई नई चीज़ें संभावनाएं आती हैं, तो उस तरीके से क्या होता है कि वो विकास करते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो मेसोपोटामिया के जो शहर थे, जैसे जैसे लोगों ने औजार बनाना सीखा, ठीक है, तो धीरे धीरे क्या हुआ, वो शहरीकरण की ओर बढ़ने लगे, ठीक है। शहरीकरण का शुरुआत कैसे हुआ इसके बारे में हम बात करते हैं। सभ्यताओं की अगर आप रूपरेखा देखोगे ना तो नदी प्रणाली के ऊपर में निर्भर थी, ठीक है, पूरी नदी प्रणाली के ऊपर में आती थी। नदी प्रणाली के ऊपर में थोड़ा सा हम डिटेल में चर्चा कर लेते हैं पहले ही, जिससे आगे आपका टाइम बच सके। देखो नदी प्रणाली की अगर आप बात करो, जितनी भी सभ्यताएं अभी तक आपने पढ़ी, यहाँ पे मैंने नाम लिया, चाहे आप मेसोपोटामिया की सभ्यता की बात करो, मिस्र की सभ्यता की बात करो, हड़प्पा की बात करो, पीली नदी सांग सभ्यता के बारे में बात करो, देखो मेसोपोटामिया की सभ्यता के अंदर में भी दो नदी बहती थी, जिसको हम दजला और फरात के नाम से जानते हैं, ठीक है, और इन्हीं नदियों के नाम से मेसोपोटामिया का नाम पड़ा, ठीक है। दो नदियों का बीच का क्षेत्र जिसको हम मेसोपोटामिया कहते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगर आप मिस्र की बात करो तो मिस्र नील नदी के किनारे बसा हुआ शहर था, और नील नदी के कारण से ही उसको जो विकास किस तरह से हुआ, सभ्यताओं का उदय किस प्रकार से हुआ, ये आपको समझ में आ जाता है। सेम हड़प्पा सभ्यता की अगर बात करो तो सिंधु नदी के किनारे में पूरी ये सभ्यता मिलती है देखने के लिए, जिसके कारण से हड़प्पा सभ्यता का नाम आज हमें पढ़ने के लिए मिलता है। और पीली नदी और सांग सभ्यता की बात करो तो पीली नदी के किनारे में था। तो नदी प्रणाली इंपॉर्टेंस क्यों था, इंपॉर्टेंट क्यों था? तो देखो कोई भी व्यक्ति है तो उसके जीवन में जीने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है पानी। पानी आपको नदी से मिलेगा। नदी का उपयोग जो होता था वो उपजाऊ भूमि के लिए भी किया जाता था, क्योंकि जब नदी के अंदर में बाढ़ आती थी ना तो जलोढ़ मृदा अपने साथ लेकर आती थी, ठीक है। जलोढ़ मृदा के अंदर में काफ़ी सारे उर्वरक हुआ करते थे, काफ़ी सारा मतलब पोटेंशियल हुआ करता था, जिससे ज़्यादा अच्छी उपज हो सके। तो उसके कारण से उपजाऊ भूमि का निर्माण नदी के द्वारा किया जाता था, ठीक है। अगर आप हड़प्पा के सिंधु नदी के आसपास के क्षेत्रों को भी देखोगे तो बहुत ज़्यादा उपजाऊ भूमि है, ठीक है। नील नदी के क्षेत्रों के भी आसपास का जो क्षेत्र था, जो निचला क्षेत्र था, वहाँ पे बहुत ज़्यादा उपजाऊ भूमि थी, जिसके कारण से वहाँ के जो लोग थे उनकी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी थी उसके अंदर में परिवर्तन देखने को मिलता है। कृषि करना संभव हो सका, अधिक उप, उप, उपज वहाँ पे पैदा करने लगे लोग, ठीक है। अधिक उपज पैदा करने का रीज़न क्या था कि अगर उनकी भूमि फर्टिलाइज है, मतलब अच्छी तरह से उर्वरकता शक्ति से भरी हुई है, तो ज़्यादा से ज़्यादा उर्वरकता मतलब उपज कर सकती है, ज़्यादा पैदावार कर सकती है, ठीक है। तो इस तरह से इनकी उपज भी थी जो ज़्यादा होने लगी। यातायात का व्यवस्था का भी एक मात्र साधन बन जाता है ये। यातायात व्यवस्था का साधन कैसे मिलता है कि आज के समय में आपके पास रेल, एयरप्लेन और हाईवेज हैं, ठीक है, उस टाइम पे नहीं थे। तो उस टाइम पे एकमात्र साधन बनता था कि नदी के द्वारा नाव से एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल किया जाए, जहाज से ट्रैवल किया जाए। तो उसके कारण से क्या होता था कि यातायात का साधन भी बना। इसके अंदर में क्या होता था, टाइम कम लगा, ठीक है, और जल्दी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा जा सकता था। इसके कारण से यातायात का जो साधन था उसके तौर पे यहाँ पे नदी यातायात की व्यवस्था के तौर पे भी नदी का उपयोग किया गया। साथ ही साथ संचार व्यवस्था के तौर पे भी इसका उपयोग होता है। घनी आबादी इसके कारण से बढ़ती चली जाती है। अगर किसी भी क्षेत्र के अंदर में ज़्यादा पैदावार हो रही है, ठीक है, तो उस पैदावार की खपत के लिए, काम के लिए, बाकी चीज़ों के लिए लोगों की जरूरत पड़ेगी, तो बाहर से लोग आएंगे, यहाँ रहेंगे, यहाँ रहेंगे, कुछ व्यापार करेंगे। तो इस तरह से जो चीज़ें चल रही थी ना, उसके कारण से क्या हुआ, नदी क्षेत्र का जो नदी प्रणाली था उसका विकास यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो इसी तरीके से सेम पैटर्न पे ना आपका हड़प्पा सभ्यता भी वर्क करता है, मिस्र की सभ्यता भी वर्क करता है, मेसोपोटामिया और सांग सभ्यता भी वर्क करती हैं। इन नदियों से अलग अलग तरीके से सिंचाई होती थी और खेतों में मदद मिलती थी, सिंचाई के कारण से खेतों में मदद मिलती थी। अब आप, आप पैदावार करने जा रहे हो तो आप भगवान पे निर्भर नहीं हो कि भगवान बारिश करेंगे तो फिर पैदावार होगी, क्योंकि नदी क्षेत्र के कारण से, नदी पास होने के कारण से आप सिंचाई ईजिली कर सकते थे। जैसे जैसे देखोगे नील नदी के अंदर में बाढ़ आती थी तो यूक्रेटिस की जो छोटी छोटी नहरें और गड्ढे होते थे, पहुंचने मतलब गड्ढों में पहुंचने वाले पानी का उपयोग किया जाता था। अब जैसे बाढ़ आई ना नदी के अंदर में, तो नदी से आसपास में गड्ढे बनाए जाते थे, ठीक है, और इन गड्ढों के अंदर में पानी भर जाता था, ठीक है, और इन गड्ढों से क्या होता था कि बाद में सिंचाई के लिए इसका उपयोग किया जाता था, जिससे अच्छी पैदावार हो सके। और जब नदी के अंदर में बाढ़ आती थी ना, तो अपने साथ में जलोढ़ मृदा बहा कर लेकर आती थी और वो जितने भी आसपास के खेत हुआ करते थे उसके अंदर मोड़ छोड़ देती थी, जिसके कारण से वो जो पूरी जलोढ़ मृदा होती थी, जिसके अंदर में बहुत सारी पेड़ पौधे की पत्तियां बाकी चीज़ें मिली रहती थी, और वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता था अच्छी पैदावार के लिए।
दक्षिण एशिया तथा चीन के देशों के अंदर में भूमिगत जल सिंचाई का उपयोग किया जाता था। प्रत्येक नदी घाटी में ऐसे क्षेत्र होते थे जहाँ पे लोग जाकर बसते थे, ठीक है, और शहरीकरण की ये संभावना बनने का ये कारण रहता है, जिसके कारण से शहरीकरण बनता है, जो मैंने आपको डिटेल में समझाया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आगे मैं बात करूँ, मिस्र में नील नदी का आवागमन का प्रमुख जरिया था, ठीक है। नील नदी के कारण से ही किस तरह से लोग आना जाना शुरू हुआ, बाकी शहरीकरण के स्टार्ट हुआ, तो ये एक मेन रीज़न यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। हवा के बहाव और नदी की धार का उपयोग इसके लिए किया जाता था, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए नदी का बहाव किस प्रकार है, ठीक है, हवा का धार किस तरफ है, <clears throat> इन सब का उपयोग करके यहाँ पे यातायात के तौर पे उपयोग किया जाता था। मेसोपोटामिया में भी यूफ्रेटिस और अगर आप देखोगे तो परि-, परिवहन का प्रमुख केंद्र के तौर पे था। यूफ्रेटिस क्या एक नदी है जो मेसोपोटामिया के अंदर में परिवहन का प्रमुख कार्य करता था। हड़प्पा के अंदर में सिंधु नदी आपका सेम यहाँ पे कार्य करते हुए दिख जाता है, ठीक है। पहिए और गाड़ी का प्रमाण मिलता है कि किस तरह से पहियों को निर्माण किया गया इस, इस टाइम पीरियड के अंदर में। सामान ढोने के लिए जानवरों का भी इस्तेमाल किया जाता था, जिसमें प्रमुख तौर पर गधे, बैल जैसे जानवर शामिल हैं। जैसे जैसे आप देखोगे मिस्र के अंदर और मेसोपोटामिया के अंदर में गधों का इस्तेमाल किया जाता था और भारत के अंदर में बैलों का इस्तेमाल किया जाता था सामान ढोने के लिए। रोजगार और श्रम विभाजन देखोगे अगर आप देख किस तरह से रोजगार हुआ, श्रम विभाजन मतलब क्या, रोजगार मतलब अलग अलग तरह के कार्य में लोग शामिल थे। अब शहरों के अंदर में क्या होता है ना, गांव के अंदर में लोग ना मतलब अलग तरीके से वर्क करते हैं, पैटर्न होता है कि सब चीज़ इस तरीके से चलेगा। पर शहरों के अंदर में ना हर एक वर्ग के, हर एक व्यक्ति के लिए एक अलग रोजगार है, हर कार्य के लिए एक अलग व्यक्ति है। अगर आपके घर में नल खराब है तो उसके लिए प्लम्बर को बुलाओगे, कुछ लक्कड़ लोहे का सामान है तो उसके लिए वेल्डिंग वाले को लोहे के लिए और कारपेंटर को लक्कड़ के लिए। तो हर एक कार्य के लिए एक अलग व्यक्ति का यहाँ पर नियुक्त किया जाता है शहरों के अंदर में, जिसको हम श्रम विभाजन के तौर पे देखते हैं। श्रम विभाजन मतलब क्या, काम का बंटवारा किस तरीके से बांटा गया कि भैया ये वाला व्यक्ति सिर्फ लकड़ का काम करेगा, ये वाला बिजली का काम करेगा, ये वाला इसका काम करेगा, इसका ये वाला इसका काम करेगा। तो शहरों के अंदर में श्रम विभाजन जैसी चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाती है। इसका उपयोग क्या था, तो धातु कर्म, मोहरे, नक्काशी, प्रशासन आदि में लगे रहते थे। मतलब अलग अलग तरह की वस्तुओं को निखारने के लिए, अपने शहरीकरण को और मजबूत करने के लिए, शासकीय प्रशासन को मजबूत करने के लिए इसका उपयोग किया जाने लगा श्रम विभाजन का। श्रम विभाजन से क्या होता था कि कार्य होते थे आसान हो जाते थे, परफेक्ट तरीके से होते थे। अब एक ही आदमी से सारे कार्य करवाओगे तो चीज़ें इंपैक्ट मतलब देखने के लिए मिलती है कि किस तरह से संपन्न नहीं हो सकता है, सही तरीके से उसका रिजल्ट नहीं मिल सकता है। पर जब शहरों की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे श्रम विभाजन जैसी चीज़ें देखने के लिए मिलती है। एक व्यक्ति एक कार्य कर रहा है, ठीक है, उसके पास उस चीज़ का हुनर है और उसके हिसाब से अलग अलग कार्यों के लिए अलग अलग व्यक्तियों की नियुक्ति की जाती थी। श्रम ना करने वाले शासकीय संप्रभात, अगर मान लो कोई ऐसा वर्ग है जो श्रम नहीं कर रहा है तो यहाँ पे इस टाइम पीरियड के अंदर में माना गया कि वो शासकीय संप्रभात वर्ग है, मतलब एक तरह से शासक है, ठीक है, वो क्या करेगा, केवल कानून और व्यवस्थाओं को देख रेख करेगा, ठीक है, उसके पास कानून और व्यवस्था जैसी चीज़ें हैं जो देख रेख करने के लिए मिली है, बल्कि वो एक ऐसा प्रशासनिक ढांचा भी तैयार करता है जिसमें श्रम विभाजन को नियंत्रित किया जा सके कि अगर कोई व्यक्ति नहीं कर रहा है कार्य या कुछ और इम्पैक्ट है तो उसको किस तरह से सुधारा जा सकता है। तो शासकीय वर्ग के बारे में भी यहाँ पे जिक्र मिलता है कि किस तरीके से उसका रोल यहाँ पे रहता है। देखो, लोग जितने भी हैं शहर के अंदर में रहने वाले वो सभी किसी न किसी काम में शामिल हैं। अगर कोई व्यक्ति शामिल नहीं है तो उसको हम शासकीय वर्ग के तौर पर लेकर चलते हैं कि शासकीय संप्रभात वर्ग है और जो इस तरह के कार्य करता है और ये चीज़ इस तरीके से देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, ये यहाँ पे आ जाता है। अगले आगे हम बात करें तो शासकीय संप्रभात वर्ग की अगर बात करो तो जनता के श्रम का उपयोग करती थी। किस तरह से क्या श्रम करवाना है और उसका उपयोग कहाँ पर किया जा सकता है। मान लो मेरा बहुत बड़ा खेत है, मैं शासक हूँ, मैंने जनता को बोला कि भैया आपको खेती करनी है मेरे खेत में, खेती करी उसने, किस तरीके से खेती करवाना है, क्या खेती करवाना है, कितना उपज हुआ, किस तरह से क्या चीज़ें रहेंगी, वो सब कुछ मेरे कंट्रोल में रहेगा। संपर-, शासकीय संप्रभात वर्गों के, के द्वारा जनता का उपयोग श्रम के लिए लिया जाता था। इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। लोग एक दूसरे से परिवार या नातेदारी कुल के आधार पर नहीं जुड़े होते थे, बल्कि कबीलाई समाज में ऐसा होता था। अगर आप देखो एक शहरीकरण के अंदर में जाते हो, शहरीकरण के अंदर में रहते हो, हम दिल्ली में रह रहे हैं तो हमारे आस पड़ोस में रहने वाले लोग किसी तरह से कोई वो नहीं है, परिवार और नातेदारी से नहीं जुड़े हुए हैं कि भैया ये मेरा मम्मी पापा हैं, ये मेरे मतलब, मतलब ये मेरे ब्लड रिलेशन में नहीं आते किसी भी तरीके से, नातेदारी रिश्तेदारी में नहीं है। बहुत रेयर होंगे कि आसपास में आपके बन रहे हैं या आपने लाकर बसा लिया अपने मामा चाचा ताऊ को, तो वो बात अलग है। पर नंबर ऑफ केसेस में आपको परिवार या नातेदारी व्यवस्था नहीं देखने के लिए मिलती है। यहाँ इस तरह की जो नातेदारी व्यवस्था होती है ना कि साथ में चल रहा है, वो कबीलाई समाज के अंदर में आपको देखने के लिए मिलती है, बंजारे समाज के अंदर में देखने के लिए मिल जाती है। अगर आप कहीं पर नोट करोगे ना, जो बंजारे समाज होते हैं लोहे लकड़ का काम करे, एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं, घूमतू समाज है, तो उसके अंदर में क्या होता है, पूरा उनका जो खानदान है ना एक साथ चलता है, मतलब जितने भी ब्लड रिलेशन है ना वो ऑलमोस्ट एक साथ चलते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते हैं, तो इस तरह की चीज़ें होती है। पर शहरों के अंदर में आपको ये सारी चीज़ें देखने के लिए नहीं मिलेंगी। ठीक है, जैसे अभी मैं दिल्ली में रह रहा हूँ तो मेरा क्या, मेरा मेरा पूरा जो ओ, मतलब रिलेशन है वो जो उनका मतलब जन्म स्थान है वहाँ रह रहे हैं या कोई अलग जगह रह रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ हम हैं, उसके अलावा कोई और नहीं है जो हमारे रिलेटिव का हो। बाकी दूर आसपास में मतलब कहीं दूर दराज में पापा बता दे कि भैया ये वाले तुम्हारे अंकल लग रहे हैं, ठीक है, ये हमारे गाँव के हैं, तो वो बात अलग। बट नंबर ऑफ केसेस में हमें ये देखने के लिए मिलता है कि परिवार या नातेदारी व्यवस्था नहीं रहती थी शहरों के अंदर में। ठीक है, समझ में आता है। अगले स्लाइड की ओर चलते हैं। आगे हम बात करें तो मेसोपोटामिया के अंदर में कला साहित्य का स्वरूप मूलभूत शहरी के ऊपर, शहरीकरण के ऊपर आधारित था। घर आयताकार हुआ करते थे, यहाँ की गलियां सरकरी थी। प्रत्येक शहर चार भागों में विभाजित था। प्रत्येक भाग में एक मंदिर होता था। पिरामिड शहरों की स्थापना और बाद में मंदिर शहरों की स्थापना यहाँ पे की जाने लगी। इसके प्रमाण हमें मिलते हैं कि किस तरह से पिरामिड शहरों की स्थापना की गई, किस तरह से मंदिर शहरों की स्थापना की गई, इसके यहाँ पे प्रमाण आपको देखने के लिए मिल जाते हैं।
पिरामिड बनाने के लिए बड़ी संख्या में लोगों की जरूरत पड़ी होगी। देखो, अगर आपने मिस्र के पिरामिड के बारे में पढ़ा होगा तो जिस तरह का स्ट्रक्चर बनाया गया ना पिरामिड का, जितने भारी भारी ब्लॉक्स पत्थर का उपयोग किया गया ना, आज के समय में इतनी बड़ी बड़ी मशीनें हैं, हम इक्कीसवीं शताब्दी में रह रहे हैं, ठीक है। बुर्ज खलीफा जैसी बड़ी बिल्डिंग्स बनी बनाई गई हैं, ठीक है, और लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की इतनी बड़ी प्रतिमा बनाई गई है गुजरात के अंदर में, जो मतलब ना एक अलग इंजीनियरिंग का नमूना दिखता है कि कितने लेवल तक हमने विकास किया है। पर आज के समय में इतने विकास के बावजूद भी ना जो मिस्र का पिरामिड है बना हुआ, ठीक है, वो बनाना संभव नहीं है, ठीक है। इतनी मशीन होने के बावजूद भी ऐसा नहीं कि संभव नहीं है, मतलब ईजी नहीं है, ठीक है, संभव तो नहीं बोल सकते पर ईजी नहीं है, ठीक है। ये चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। बट उस टाइम में ना ही इतना ज़्यादा आपकी टेक्नोलॉजी थी, ना ही बाकी चीज़ें थी, फिर भी लोगों ने इतनी बड़ी संख्या के अंदर में किस तरीके से पिरामिड का निर्माण किया। तो इसके लिए समझ में आता है कि जो मजदूरों की जरूरत पड़ी होगी वो बड़ी संख्या में मजदूर एक जगह से दूसरी जगह पलायन किए होंगे, एक जगह आकर रहते होंगे, किस तरह से उनकी व्यवस्था की गई होगी, किस तरीके से वो कार्य करते होंगे, बाकी चीज़ें किस तरह से रही होंगी, ये एक बड़ा क्वेश्चन बनकर निकल कर आता है। और कंसर्निंग क्वेश्चन है कि किस तरीके से मिस्र के अंदर में यहाँ पे इसका निर्माण किया गया। हड़प्पा शहरों के अंदर में शहरीकरण की अगर आप प्रक्रिया देखोगे तो शासकों और राजवंशों में लिखित प्रमाण के अभाव के बावजूद धोलावीरा, कालीबंगन और हड़प्पा के कुछ शहर ऐसे शहर ऐसे शहर हैं। देखो यहाँ पे ना लिखित प्रमाण आपको हड़प्पा शहर के सभ्यता के बारे में अगर आप पढ़ते हो तो कहीं पे भी ना लिखित प्रमाण मतलब साहित्यिक स्रोत के बारे में आपको जानकारी नहीं मिलता है कि भैया ये वाला शहर ऐसा था, इसके अंदर में ऐसा हुआ, ये चीज़ें हुई, ये चीज़ें नहीं मिलती हैं। बट आप अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपको सार सिर्फ पुरातात्विक आधार पे हम चीज़ें को डिफाइन करते हैं हड़प्पा सभ्यता के अंदर में, ये चीज़ें इस प्रकार की रही, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता की जो जानकारी के स्रोत है ना वो साहित्यिक नहीं है, वो पुरातात्विक है, पुरातात्विक आधार पर हम कहते हैं। लिखित प्रमाणों के बावजूद भी अगर हम देखें धोलावीरा, कालीबंगन और हड़प्पा के कुछ और भी ऐसे शहर थे जो एक दूसरे से जुड़े हुए थे, जहाँ पर शहरीकरण का विकास हुआ, जिसके कारण से हम ये मान के चलते हैं कि ये पूरी एक ही सभ्यता थी, अलग अलग सभ्यताओं के अंदर में इसको हम डिफाइन नहीं करते हैं। जहाँ शहर के ऊंचे ऊंचे भाग में नगर कोटा मिलता था, ठीक है, जिसमें सार्वजनिक इमारतें और संप्रभात लोगों के लिए घर बनाए हुए थे। हड़प्पा सभ्यता के शहरीकरण के बारे में आपने ऑलरेडी पढ़ ऑलरेडी पढ़ रखा होगा, जहाँ पे दुर्ग और निचला शहर के बारे में पढ़ा होगा, किस तरीके से उसका निर्माण किया गया, स्ट्रक्चर किस प्रकार का था, वही सारी चीज़ें यहाँ पे बताई जाने वाली है, ठीक है। उन चीज़ों को, इमारतों को किस तरह से सार्वजनिक तौर पर तैयार किया गया, सार्वजनिक लोगों के लिए किस तरह से तैयार किया गया, जो संप्रभात लोग थे उनके लिए किस तरीके से दुर्ग किला तैयार किया गया, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। मोहनजोदड़ो के नगर कोटा के अंदर में पवित्र स्नानागार बनाया गया, ठीक है, एक जो बड़ा स्विमिंग पूल टाइप का था जिसके अंदर में नाली की व्यवस्था उत्तर दक्षिण से दी गई, बाकी चीज़ें की गई, ठीक है। पवित्र स्नानागार, भंडार गृह, बड़ी संख्या में रिहायशी संरचनाएं और जिसमें चारों ओर से घिरा हुआ आंगन का स्वरूप यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। जो हड़प्पा सभ्यता के अंदर में घरों के स्ट्रक्चर हुआ करते थे, बीच में बड़ा आंगन हुआ करता था, ठीक है, साइड से चारों तरफ से यहाँ पे घरों रूम हुआ करते थे और एक दरवाज़ा हुआ करता था, और दरवाज़ा ऐसे होता था जिससे चारों आ, पूरे आंगन को देखा ना जा सके, ठीक है, इस जगह पर ऐसे दरवाज़ा दिया जाता था।
ठीक है, तो ये रीज़न क्या होते थे, ये घर की सुरक्षा के लिए, घर की जो औरतें होती थी उनकी सुरक्षा के लिए, बाकी चीज़ों के लिए इस तरह के घरों का निर्माण किया जाता था। और आज भी अगर आप बिहार, यूपी और बहुत सारे जो रूरल एरियाज़ के अंदर में जाते हो, जो ग्रामीण क्षेत्र है, सॉरी ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर में जाते हो, तो आपको ये सारी इस तरीके से व्यवस्था देखने के लिए मिल जाती है, जहाँ पर किस तरह से आंगनों के चारों ओर कमराओं जो घर होते थे वो घिरे रहते थे। ठीक है, आंगन कितने बड़े हुआ करते थे, ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती है। और सेम स्ट्रक्चर पे आज के समय में भी घरों का निर्माण किया जाता था। ठीक है, इतना बड़ा कक्ष, इसकी छतों पर ईंटों और खंभों का सहारा दिया गया है। ठीक है, मतलब किस तरह से ना आंगन का निर्माण किया जाता था, उनकी छतों का निर्माण किस तरह से किया गया, ठीक है, छतों को बनाने के लिए क्या किया जाता था, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। कालीबंगन के नगर कोट में अनुष्ठानिक संरचनाएं और संप्रभात लोगों के घरों की स्थापना का यहाँ पे साक्ष्य आपको देखने के लिए मिल जाता है। हड़प्पा के अधिकांश नगर कोटा दीवारों से घिरे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। सांग शहर की अगर हम बात करें तो सांग शहर बिल्कुल अलग था। ठीक है, इनसे जितने भी शहर सभ्यता पढ़ते हो आप उनसे आपको यहाँ पे अलग देखने के लिए मिल जाता है। वहाँ मिट्टी की बनी आयताकार दीवारें दीवारें हुआ करती थी। ग्रंथों के संदर्भ में यहाँ पे ये पता चलता है कि मेसोपोटामिया के समान इन दीवारों का निर्माण भारी संख्या में मजदूरों को लगाया गया हुआ करने के लिए, जिस तरह के घर बनाए गए थे, बाकी जो आसपास के शहरीकरण का प्रमाण मिलता है, जिस तरह की वहाँ की दीवारें थी, तो उसको बनाने के लिए सिंगल मजदूर से नहीं हो सकता, तो भारी संख्या में मजदूरों का पलायन यहाँ पे हुआ होगा, जिसके बाद इस तरह के घरों का निर्माण किया गया। घर या तो मिट्टी के या लकड़ी के बने होते थे, या तो गड्ढे खोद कर उसके अंदर में घर बनाया जाता था, या मिट्टी के ढांचे से इन्हीं मिट्टी को चबूतरे बनाया जाता था, मिट्टी के ढांचों से चबूतरे का निर्माण किया जाता था, जहाँ पे समाज के कुछ लोग बैठा करते थे। गड्ढों में बने घर उत्तरी चीन में ठंड ठंड में लोगों को गर्माहट प्रदान करती थी। जो गड्ढों के अंदर में घर बनाए जाते थे ये मतलब मौसम के अनुसार सूटेबल रहता था। अगर ठंड है तो वहाँ पे गर्मी ज़मीन से आती थी, और वहीं पे गर्मी है तो ज़मीन से ठंडी रहती थी, जिससे लोगों को बहुत ज़्यादा राहत मिलती थी उत्तरी चीन के अंदर में। ठीक है, उत्तर के मिट्टी काफ़ी मुलायम हुआ करती थी, इसलिए मिट्टी खोदना भी आसान हुआ करता था। मिट्टी के अंदर में घर बनाने इतना भी ईजी नहीं होता था। यहाँ पे जो उत्तरी चीन की जो मिट्टी थी वो काफ़ी ज़्यादा मुलायम थी, जिसके कारण जिसके कारण से वो खोद कर उसके अंदर में घर बना पाते थे। इसके अलावा इसके निर्माण में कम से कम लकड़ियों की ज़रूरत पड़ती थी। अब इस तरह के जो गड्ढों के अंदर में घर बनाए जाते तो उसके अंदर में लकड़ियों की ज़रूरत बहुत कम पड़ती थी, जिसके कारण से भी ये इस तरह के घरों का प्रेफर किया जाता था लोगों के द्वारा। ठीक है, आगे हमें बात करूँ तो गड्ढों के बीच में जहाँ जहाँ ज़रूरत होती थी वहाँ खुदाई के समय मिट्टी के खंभे छोड़ दिए जाते थे और उसके ऊपर लकड़ी के फूसे की छत दी जाती थी। जैसे मान लो खुदाई की गई तो बीच में लग रहा है कि यहाँ पे यार एक पिलर जैसा देना है, तो यहाँ पे मिट्टी के ही खंभे जैसे तैयार किए जाते थे, जिसके बेसिस पे यहाँ पे पिलर बन जाता था और उसी के बेसिस पे यहाँ पे छतों का निर्माण किया जाता था, जो लकड़ी या फिर फूस की छत हुआ करती थी। जिन क्षेत्रों में शिल्प उत्पादन होता था वहाँ पे तिकोने गड्ढे यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं, तिकोने गड्ढे के यहाँ पे आकार के मिलते थे। ठीक है, इन गड्ढों में तांबे का अवशेष, कुल्हिया और लकड़ी टुकड़े और ढलाई के सांचे मिलते हैं। अलग अलग तरह के जो तांबे के सब अवशेष भी आपको इन गड्ढों के अंदर मिल जाता है। जैसे ये भी समझ में आता है कि इसका उपयोग यहाँ पे यहाँ पे बनाने के लिए बाकी चीज़ों के लिए यहाँ पे किया जाता था। तो दोस्तों ये जो लेसन था हमारा MHI-101 का लेसन नंबर थर्ड, यूनिट थर्ड यहाँ पे ख़त्म होता है। और भी इसके अंदर में क्वेश्चन है, बट जितना भी मैंने अभी तक करवाया ना इसके अंदर में आप सारे क्वेश्चन को कवर कर सकते हो। चाहे आप बात करो राज्य के उदय के बारे में, शहरीकरण के उदय के बारे में, ठीक है, और एक नया कॉन्सेप्ट किस तरह से मतलब शहरीकरण का उदय हुआ, रीजंस क्या रहते हैं, ठीक है, कौन कौन से ज़रूरत मूलभूत संसाधन थे जिसके बेसिस पे तत्व तत्व थे या संसाधन थे, एलिमेंट थे जिसके बेसिस पे शहरीकरण का निर्माण हुआ, वो सभी कुछ आपने यहाँ पे कवर कर लिया है, ठीक है। तो ये वीडियो यहाँ पे एंड होती है और आगे के लेसन की वीडियो आपको इसी के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जाकर आप इसकी प्लेलिस्ट को डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। साथ ही साथ आपके लिए गुड न्यूज़ ये है कि The E Nub के ऊपर में जितने भी वीडियोज़ हैं, पहले आपको मेंबरशिप लेना पड़ता था, अब विदाउट मेंबरशिप भी आप उन वीडियोज़ को देख सकते हो, मेंबरशिप लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बट अगर आपने मेंबरशिप ले रखा है तो बहुत बहुत आप सभी स्टूडेंट्स को धन्यवाद। अगर जिन्होंने नहीं लिया उनको भी लेने के लिए बोलिए, जिससे वो भी इन वीडियोज़ को देख सकें। साथ ही साथ मैं आप सभी स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमें पे कर सकते हैं, आप हमें हेल्प कर सकते हैं, तो आप इन नंबरों पे या फिर इन क्यू इस क्यू आर कोड पे स्कैन करके आप हमें पे कर सकते हैं, जिससे आपका दिया हुआ जितना भी राशि होगा वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा और हम आगे उसको आपके पढ़ाने के लिए, आपके लिए वीडियो बनाने के लिए हम उसका यूज़ कर पाएंगे। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.